इस वीडियो में आप देखेंगे कि किस ताह से आप अपनी आवशक्ता के अनुसार अपने अलग-अलग employees को HTPOS Smart की functionality के access right दे सकते हैं, जो की सुरक्षा की द्रस्टी से बहुत महत्रपूर हैं और जिसे आप अपनी HTPOS Smart application में बहुत आसानी से कर सकते हैं. इसके लिए आपको अपने employee और उनके login ID password को create करना होगा, जिसके लिए आप setup बटन पर click करें, setup window के पहले page के employee option पर click करें, और इसके बाद add employee बटन पर click करें, जहां पर आप अपने employee को create कर सकते हैं, यहां पर मैं अपने employee का नाम लेता हूँ, अमित, लास्ट नेम, टिवारी, इसके बाद बाकी सभी information, search code, data worth, address, यह सभी option information है, जिन्हें आप अपनी आवश्चक्ता के अनुसार दे सकते हैं, इसके बाद मैं अपने employee अमित टिवारी के लिए login ID password करता हूँ, जहां पर login details में, user का name, जो की मेरे employee अमित की login ID है, यहां पर देता हूँ, अमित, login ID चेक करने के लिए, check ID बटन पर click करें, login ID is available होने के बाद, OK बटन पर click करें, और अब आप अपने employee का password create करें, यहां पर मैं अपने employee, अमित का password create करता हूँ, अमित, और अब आप save बटन पर click करके, इस employee को उसकी login ID और password के साथ create कर सकते हैं, employee के create होने के बाद, यदि आप इस employee को access rights देना चाहते हैं, तो इसके लिए access right बटन पर click करें, जैसा कि आप देख सकते हैं, इस समय, HD admin के साथ, मैं login अमित को देख सकता हूँ, इसके साथ, आप अपने screen के right areas पर जाए, जहाँ पर functionalities, HTPUS smart key, हर एक tool strip बटन और setup के अंदर की सभी बटन, एक functionalities की तरह treat के जाती हैं, जिने आप अपनी आवशक्ता के अनुसार, अपने employee को अलग-अलग access दे सकते हैं, उधारण के लिए, मैं अपने main screen की setup बटन का अपने employee अमित को access नहीं देना चाहता हूँ, तो इसके लिए, मैं हाँ से main screen पर जाके, PUS main, PUS main के अंदर setup बटन पर किलिक करता हूँ, और इस बटन को अब आप employee के ऊपर drag and drop करें, इसके लिए इस पर किलिक करके, और अपने login ID के ऊपर drop कर दें, जिसके बाद आप देख सकते हैं, नीचे bottom panel area पर login name अमित के लिए, functionality का name है, PUS main setup, जिसका access right by default 1 है, अब मैं अपने employee अमित के लिए इस access right को not allow करता हूँ, इसके लिए आप इस row पर right किलिक करें, और do not allow access option पर किलिक करें, जिसके बाद देख सकते हैं, अब मेरे employee अमित के लिए, functionality's PUS main setup का access right 0 हो चुका है, जिसका मतलब है, कि जब आप अमित के login ID password से login होंगे, तब आपको man speed पर setup बटन दिखाई नहीं देगी, इसके लिए मैं अपनी application को close करके restart करता हूँ, और अब यहाँ पर मैं login ID अमित से login करता हूँ, username अमित, password name अमित, ok, और इस तरह से आप देख सकते हैं कि मेरी menu screen पर setup बटन दिखाई नहीं दे रही है, जिसका मतलब यह हैं कि user अमित अब किसी भी तरीके से setup बटन के अंदर के सभी बटन को access नहीं कर सकता, आप चाहें तो अपनी menu बटन को भी इस तरीके के access right दे सकते हैं, अपनी मतलब यह हैं कि बटन के सकते हैं,